Good evening childrens, welcome again in my YouTube channel GURUKUL LEARNING ACADEMY. बच्चों, आज का हमारा सब्जेक्ट है हिंदी निबंध। हिंदी निबंध में आज हम निबंध लिखेंगे मेरी माँ। माँ वह है जो हमें जन्म देने के साथ ही हमारा लालन पालन भी करती है। माँ के इस रिश्ते को दुनिया में सबसे ज़्यादा सम्मान दिया जाता है। यही कारण है प्रायः संसार में जीवनदायिनी और सम्माननीय बातों के लिए माँ की संज्ञा दी गई है, जैसे कि भारत माँ, धरती माँ, पृथ्वी माँ, प्रकृति माँ, गौ माँ आदि। इसके साथ ही माँ को प्रेम और त्याग की प्रतिमूर्ति भी माना गया है। इतिहास कई सारी ऐसे घटनाओं के वर्णन से भरा पड़ा हुआ है जिसमें माताओं ने अपने संतानों के लिए विभिन्न प्रकार के दुख सहते हुए अपना सर्वस्व न्यौछावर कर दिया। यही कारण है कि माँ के इस रिश्ते को आज भी संसार भर में सबसे सम्मानित और महत्वपूर्ण रिश्तों में से एक माना जाता है। एक स्त्री अपने जीवन में पत्नी, बेटी, बहू जैसे न जाने कितने रिश्ते निभाती है, लेकिन इन सभी रिश्तों में से जिस रिश्ते को सबसे ज़्यादा सम्मान प्राप्त है वह माँ का रिश्ता है। मातृत्व वह बंधन है जिसकी व्याख्या शब्दों में नहीं की जा सकती। माँ अपने बच्चों को जन्म देने के साथ ही उसके लालन पालन का भी कार्य करती है। कुछ भी हो जाए लेकिन एक माँ का उसके बच्चे के लिए प्रति स्नेह कभी कम नहीं होता। वह खुद से भी ज़्यादा अपने बच्चों के सुख सुविधाओं को लेकर चिंतित रहती है। एक माँ अपनी संतान के रक्षा के लिए बड़ी से बड़ी विपत्तियों का सामना करने का साहस रखती है। एक माँ स्वयं चाहे कितने भी कष्ट सह ले, लेकिन अपने बच्चों पर किसी तरह की आँच नहीं आने देती है। इन्हीं कारणों से तो माँ को पृथ्वी पर ईश्वर का रूप माना गया है और इसीलिए यह कहावत भी काफ़ी प्रचलित है कि ईश्वर हर जगह मौजूद नहीं रह सकता है, इसीलिए उसने माँ को बनाया है। मेरी माँ मेरी सबसे अच्छी मित्र। मेरी माँ मेरे जीवन में कई सारी महत्वपूर्ण भूमिकाएँ निभाती है। वह मेरी शिक्षक तथा मार्गदर्शक होने के साथ ही मेरी सबसे अच्छी मित्र भी है।
जब मैं किसी समस्या में होती हूँ तो वह मुझमें विश्वास पैदा करने का कार्य करती है। आज मैं अपने जीवन में जो कुछ भी हूँ, वह सिर्फ अपने माँ के ही बदौलत हूँ, क्योंकि मेरी सफलता और असफलता दोनों ही वक्त वह मेरे साथ रहती है। उनके बिना तो मैं अपने जीवन की कल्पना भी नहीं कर सकती। यही कारण है कि मैं उन्हें अपना सबसे अच्छा मित्र मानती हूँ। निष्कर्ष, हमारे जीवन में यदि कोई सबसे ज़्यादा महत्व रखता है तो वह हमारी माँ ही है, क्योंकि बिना माँ के तो जीवन की कल्पना भी नहीं की जा सकती। यही कारण है कि माँ को पृथ्वी पर ईश्वर का रूप भी माना जाता है। इसलिए हमें माँ के महत्व के महत्व को समझाते हुए उसे सदैव सुख खुश रखने की कोशिश करनी चाहिए। बच्चों, इस तरह हमारा आज का निबंध पूर्ण हुआ, मेरी प्यारी माँ। Thank you.